ओके तो जीमेल में हम लोग सिग्निचर क्रियेट करते हैं तो सिग्निचर कैसे हम लोग क्रियेट करेंगे पहले वह देखेंगे ठीक है तो इसके लिए हम पहले अपना जीमेल अपकाउंट ओकन कर लेंगे अभी मेरा inbox full गया है अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे हमको जाना है settings में पहले signature के लिए तो हम यहाँ पर ctrl F करके settings हो सकते हैं या down arrow से भी जा सकते हैं यह letter B से settings button B से मैं गया यहाँ पर enter अब यहाँ पर हम tap करेंगे close button देखे close button आया that means setting open हो गई है और tap करेंगे see all settings button see all settings यहाँ पर आपको enter करना है थोड़ा सा रुकना है जब तक general tab ऐसा JAWS announce नहीं करें enter general tab देखे आप यहाँ पर general tab यहाँ पर खुल गया है अब यहाँ पर आप क्या करेंगे जैसे मैंने आपको बताया था keyword के वरे में search करने के लिए तो यहाँ पर आप directly control F से keyboard नहीं signature यहाँ पर search भी कर सकते हैं यह चाहे तो आप letter T press करके क्योंकि यहाँ पर जो setting भी है table format में दी है तो यहाँ पर letter T करते है देखिए यहाँ पर language का वो sub setting है इस table में तो next table है क्या देखते है letter T से देखिए यहाँ पर यह दूसरा table आया down arrow करेंगे यह भी table end हो गया अभी यहाँ पर next table देखते है कुछ है क्या दो यह टेबल गया तो अगर हमको signature चाहिए तो direct हम control F करेंगे यहाँ पर already मैंने लिखा हुआ है इसलिए already है spelling देखिए यह आपको type करना है और enter देखिए direct मेरा focus signature पर आ गया है अब यहाँ down arrow करेंगे देखिए यहाँ पर क्या लिखा है appended at the end of all outgoing mail यह जो जो भी mail जाएंगे हमारे वो इसमें जाएंगे तो यहाँ पर जो है जो भी हम outgoing mail मतलब जो भी mail भेजेंगे उसके end में यह signature आएगा यह information दी होई है down करेंगे अगर आपको जानना है signature क्या होता है कब होता है कैसे होता है तो आप इसपे enter करेंगे तो उसकी जानकारी खुलेगी लेकिन हमको यह नहीं पढ़ना है तो down करेंगे no signatures okay अभी down करेंगे create a new signature button देखें यहाँ पर no signature क्यों बोला क्योंकि मेरे नहीं अभी तो कोई इसमें signature बनाया ही नहीं है तो अब यहाँ पर create signature करना है, हमको नया बनाना है, तो यहाँ पर enter करेंगे, लेकिन down करके देखते हैं कुछ और option है, लेकिन अभी यहाँ पर और कुछ option नहीं आ रहा है, वो कब आएगा जब हम signature बनाएंगे, तो देखते हैं पहले हम उपर आप एरो करेंगे, create a new signature button, हमको नया बनाना है, तो यहाँ enter, देखें यहाँ पर आप अलग-अलग signature, एक mail के लिए आप एक से ज़्यादा भी signature लगा सकते हैं, तो एक साथ तो सारे नहीं लगाएंगे, एस पर situation, भी official mail के लिए आप अलग रख सकते हैं, परसनल के लिए अलग अलग आप कर सकते हैं, तो आप identify कैसे करेंगे, कि कौन सा signature लगाना है, तो इसके लिए आप क्या देंगे, signature को नाम देंगे, जिसे कि आपको पता चले कि यह हैं, अब जैसे मान लो, यहां पर है, edit signature name, यहां पर मेरा focus है, और मेरा forms mode जो है, वो manual है, इसलिए directly edit box के अंदर नहीं गया है, तो enter करूँगा मैं, enter, तो यहां आवाज भी आई, अब यहां पर मैं कोई भी नाम दे दूँगा, जिसे मैं identify कर सकूँ, तो मैं यहां पर, मैं नाम देता हूँ, friendly, okay, मैंने यहां पर friendly नाम दे दिया, और यहां पर enter कर देंगे, okay, अब हम देखते हैं, आप पे रो करके, अब यह create हो गया है, और हमारा जो focus है, वो कहां आ गया है, वो दुबरा उपर top page पे आ गया है, तो दुबरा हम signature को खोशते हैं, control F करके, और यहां पर enter, अब दुबरा फोकस आ गया है, signature पर down करेंगे, देखें, यहां पर मैं down arrow कर रहा हूँ, यहां पर दिखा रहा है, अभी friendly, okay, आप down करेंगे, edit signature name button, अगर मुझे इसका जो है, अगर मुझे edit करना है, तो मैं यहां पर enter करूँ गा, down करेंगे, अगर मुझे यह delete करना है, तो मैं इसको यहां पर enter करूँ गा, तो delete हो जाएगा, down करेंगे signature, signature, edit, edit, अब यहाँ पर हमें क्या लिखना है, text लिखना है, कि हम क्या इसमें लिखना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पर enter करता हूँ, enter settings-mukish.j.computer at gmail.com-gmail main region tab column 2029, signature edit, देखे signature edit, अब यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, यहाँ यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर कॉमा करता हूँ, और enter, अब हम generally क्या करते हैं, जब किसी को भी personally हम letter लिखते हैं, या email करते हैं, तो हम पूरा नाम नहीं लिखते हैं, नाम ही लिख लेते हैं, ओके तो यहाँ पर example लिखता हूँ मेरा नाम, अब यहाँ पर मैंने यह कर दिया है, टेक्स लिख लिख लिया है, आप multiline में भी टेक्स लिख सकते हैं, जितना चाहें, जैसे आप text word में वगरा लिखते हैं, अपना text, तो यहाँ पर मैंने लिख लिया है, अब tap करेंगे, यहाँ, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सीधा tap tap करके save changes पर आऊँगा, नीचे create signature बटन पर नहीं आऊँगा, तो मैं escape कर रहा हूँ, ओके आप यहाँ पर मैं letter bb करके save changes बटन पर आऊँगा, करेंगे बहुत सारे buttons है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, control end करेंगे, और shift b करके, जैसा हमने वहाँ भी किया था, keyboard के इसमें, shift b करके save changes पर आएँगे, save changes बटन, यहाँ पर आगए, यहाँ पर enter, settings-mukish.chain.computer at gmail.com-gmail, table, column 1, row 1, main region, primary tab, panel, grid, column 1, row 1, unread, google, security, देखेंगे, अभी यहाँ पर इस signature create हो गया है, example मैं यहाँ पर compose करता हूँ mail, तो क्या होता है देखते हैं, use virtual pc cursor off, okay off किया, अब compose के लिए c, compose colon new message dialogue, new message region 2, compose colon new message to ccbcc, search, यहाँ पर मैं example, लिख लेता हूँ, मेरा email address, m-u-k-e-h-b-o-o-k-s, at g-a-i-l-p-r-c-o-m, और enter, okay, अभी यहाँ पर subject में आएंगे, subject edit, hello, okay, tap करके message body में आएंगे, message body edit, okay, अभी यहाँ पर up and down arrow करके देखते हैं, okay, message body edit, one minute, PC cursor, sorry, use for message edit, edit, send, left edit, message edit, hello, message body, edit, hello, message body, edit, enter, देखें, यहाँ पर अभी नहीं आया है signature, क्यों नहीं आया है, क्योंकि मुझे setting में यह choose करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे कौन सा signature चाहिए, तो यहाँ पर मानलो मुझे अभी setting में फिर जाना पड़ेगा, ओके, और फिर वहाँ पर मुझे choose करना पड़ेगा, लेकिन अभी मैं compose में already हूँ, तो यहाँ से भी चाहे तो मैं choose कर सकता हूँ, तो टैब करेंगे, अब यहाँ पर हम स्पेस करते हैं, Okay, manage signature, one of three, down, no signature checked, क्योंकि मैंने choose नहीं किया, कि मैंने सिर्फ signature बना दिया, लेकिन मैंने choose नहीं किया, कि कहाँ पर यह signature आना चाहिए, अब वो choose कैसे करते हैं, मैं दिखा हूँगा, down करेंगे, अब friendly not checked, इसको space करेंगे, अब देखते हैं, message body में में मेरा focus आ गया, यहाँ पर already यहाँ आ गया लिखेंगे, Okay, यहाँ पर already मैंने type नहीं किया, यह already आ गया है, ओके यहाँ पर उपर में जो भी text लिखेंगे आप, यह दिखेंगे मैंने line लिखेंगे, लेकिन नीचे text जो है, आपके bottom में आ जाता है, जहाँ पर आप compose करेंगे, और tap करके आप send कर जाएं, ओके तो इस तरह से आप कोई भी new signature create कर सकते हैं, अब example, मैं और एक signature create करता हूँ, जो कि office, ओके, तो यहाँ पर देखते हैं भी, sent mail पर focus है, control home करेंगे, virtual pc cursor on कर लेंगे, अब control home करके top में आएंगे, अब हम control F करके setting खोजेंगे, यहाँ फिर letter B करते हैं, यहाँ पर enter, टाप करेंगे, तो open नहीं हुआ है, shift टाप करेंगे दुबरा, अब यह हो गया है, अब हम टाप करेंगे, see all settings इस पर enter करेंगे, अब यहाँ पर control F करके signature find करते हैं, यहाँ पर enter करेंगे, अब यहाँ पर signature पर focus आगया है, section में down करेंगे, यह friendly दिखा रहा है, edit नहीं करना है यह भी नहीं करना है, यहाँ पर यहाँ पर आप लेटर B करके create signature पर आ सकते हैं, create a new signature button, B से हम आ गए हैं, यहाँ पर enter, अब यहाँ पर आप name डालेंगे, example मुझे डालना है office, तो यहाँ पर मैं रेंटर किया, मैं डालता हूँ officially, और enter, अब यहाँ पर signature edit पर focus अपने आप आ गया, जो text मुझे लिखना है, तो यहाँ पर मैं डालता हूँ, यहाँ पर example मैं यह देना चाहता हूँ line, okay मैंने यहाँ पर देखे लिखा है, देखे इतना मैंने लिख दिया है line, okay तो यहाँ पर अब मैं आऊंगा सीधे save changes बटन पर, तो control end करेंगे bottom of the page जाने के लिए, और shift B, और यहाँ पर enter, अब आपका focus कहाँ पर है, तो दुबारा हमको जाना है setting में, अब अब हम signature को जेंगे control F करके, यहाँ पर enter, अब यहाँ पर देखे दो signature दिखाएगा, डाउन करेंगे, अब यहाँ पर मुझे choose करना है, कि कौन सा signature आए, तो इसके लिए direct हम combo box लेंगे, यहाँ letter C से, देखे for new email combo box और कौन सा use हो रहा है, friendly, यहाँ पर enter करेंगे, अब हमें लेना है official मान लिए, तो यहाँ down करेंगे, और यहाँ पर enter, उके तो यह choose हो गया है, अब हम combo box से बहार आएंगे, escape करके, देखे दुबारा chrome button पर आया है यह, तो escape कर लेंगे एक बार फिर से, okay अब हम control end करके, direct bottom में जाएंगे, और shift B करके आएंगे, save changes button पर, यहाँ पर enter, अब मैं यहाँ पर compose करके देखता हूँ mail के कौंसा mail आता है, send mail-mukish.use virtual pc cursacy, compose colon m, u-k-e-h-b-o-o-k-s, add j-a-i-l-p-c-o-m, enter compose colon new message dialogue, new message region 2, search field extended, select list box, edit combo collapsed, अब यहाँ टैप करेंगे, subject edit, m-y-space-o-e-space-o-r-k, मैंने subject लिखा है, official, टैप करेंगे, message body edit, अब यहाँ down arrow करके पढ़ते हैं, देखे हैं, यहाँ पर यह signature आया, लेकिन उपर में, डैश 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 मैंने type तो नहीं किया, लेकिन यह डैश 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 अता है, separate करने के लिए, कि आपका जो उपर में जो लिखा है वो text है आपने लिखा है और नीचे आपका signature है, जैसे मैं लिखता हूँ यहाँ पर, देखें मैंने उपर लिखा है, यहाँ पर डैश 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 आया, और यहाँ से signature है, तो यहां पर इस तरह से आप कर सकते हैं signature add